हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कुलाम का नियम, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है बोर्ड एग्जाम के लिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम देख लेते हैं कि कुलाम का नियम है क्या, ठीक है। तो देखते हैं हम कुलाम का नियम। तो कुलाम का नियम जो कि आपको बहुत ही आसानी से समझ में भी आएगा और यहीं से आपको मैं विश्वास दिलाता हूं कि वीडियो के अंत तक आपको यहीं से याद भी हो जाएगा। तो देखिए, कुलाम ने जब अपना नियम दिया तो कुलाम ने एक फिगर बनाया, ठीक है। तो कुलाम ने क्या कहा कि कुलाम ने दो आवेश लिए, ठीक है, एक Q1 और Q2, ठीक है। कुलाम ने दो आवेश लिए, ठीक है, और इन दोनों आवेशों के बीच की दूरी आर रख दिया, ठीक है। तो उन्होंने बताया कि दो आवेश हैं तो इनके बीच जो आकर्षण या प्रतिकर्षण बल लगेगा, ठीक है, इन दोनों आवेशों के मध्य लगने वाला जो बल होगा उसे हम कुलाम बल कहते हैं। उन्होंने क्या बताया, सुनिए, कुलाम का नियम नहीं बता रहे हैं अभी, कुलाम बल बता रहे हैं। कुलाम के नियम भी बताएंगे, क्योंकि पहले कुलाम बल भी जान लिए हैं। तो कुलाम बल क्या होता है, तो उन्होंने बताया कुलाम बल किसे कहेंगे। अगर एग्जाम में आ जाए कि कुलाम बल किसे कहते हैं, क्या मैं लिख दे रहा हूं यहाँ पे, कुलाम बल, ठीक है। तो कुलाम बल किसे कहते हैं, एग्जाम में ये भी आ जाए तो आप क्या लिखेंगे कि कि आप क्या लिखेंगे, दो आवेश Q1 Q2 के बीच की दूरी R हो तो उनके बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल कुलाम बल कहलाता है। समझ में आया क्या कहा जा रहा है? सुनिए, समझिए और लिखिए, ठीक है। अगर कुलाम बल आ जाए तो आप क्या कहेंगे कि यदि Q, दो आवेश Q1 Q2 के बीच की दूरी R हो तो उनके बीच लगने वाला बल या कह सकते हैं लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल, ठीक है। क्योंकि आकर्षण या प्रतिकर्षण बल इसलिए कहा जा रहा है कि हमें ये पता नहीं है कि ये दोनों आवेश सजातीय हैं या विजातीय हैं, इसलिए Q1 Q2 लिया गया है। यदि दोनों सजातीय होंगे, मतलब इसके आगे भी क्या होगा, प्लस होगा, इसके भी आगे प्लस होगा, तभी तो सजातीय कहलाएंगे। या माइनस यहाँ पर भी हो तो यहाँ पर भी माइनस हो तो क्या कहलाएंगे, सजातीय कहलाएंगे। और जब दोनों मतलब प्लस और प्लस हो, ठीक है, या कह सकते हैं माइनस और माइनस हो, तो ये दोनों सजातीय होंगे, सजातीय होंगे। और सजातीय के मध्य क्या लगता है, सजातीय के मध्य क्या होता है, प्रतिकर्षण होता है। और यदि एक प्लस हो और एक माइनस हो तो इनके बीच क्या होता है, यह विजातीय होते हैं, विजातीय होते हैं और इनके बीच क्या होता है, आकर्षण, आकर्षण होता है। तो इसलिए कहा जा रहा है कि ये दोनों आवेश Q1 Q2 हो, तो इसलिए हम कह रहे हैं कि क्या हो, आकर्षण या प्रतिकर्षण, क्योंकि आप सजातीय भी ले सकते हैं विजातीय भी ले सकते हैं, ये आप पे ऊपर निर्भर करता है कि कैसे आपने दो आवेश लिए हैं। तो कुलाम बल सिंपल से यही कहेंगे कि यदि दो आवेश Q1 Q2 हो तथा इन दोनों आवेशों के बीच की दूरी R हो तो इनके बीच मतलब इन दोनों आवेशों के मध्य लगने वाला आकर्षण, आकर्षण या प्रतिकर्षण बल कुलाम बल कहलाता है। ठीक है, तो कुलाम बल हमने जान लिया कि कुलाम बल किसे कहते हैं। अब हम देखेंगे कि कुलाम का नियम क्या है। तो कुलाम का नियम जस्ट इसके मतलब एक तरह से कहा जाए तो इस पर ही आधारित है कुलाम का नियम। कुलाम का नियम है, देखिए कुलाम का नियम क्या है कि सामान्य, देखिए कुलाम ने बताया कि दो आवेश Q1 Q2, समझिएगा, दो आवेश Q1 Q2 के बीच की दूरी R हो तो उनके बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल उन दोनों आवेशों के गुणनफल के समानुपाती होता है। मतलब इन दोनों आवेशों के गुणा कर देंगे ना, हम गुणा कर देंगे तो जो बल आएगा वो बल के क्या होगा, समानुपाती होगा, मतलब वो क्या होगा, उसी बल के बराबर होगा। ठीक है, तो इसको मैं मिटका दे रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको कुलाम का नियम बता रहा हूँ। ठीक है, तो कुलाम बल आपने समझ लिया होगा। ठीक है, तो अब हम देखेंगे कुलाम का नियम। तो कुलाम ने बताया, देखिए कुलाम ने क्या बताया कि देखिए कुलाम ने यही बताया कि दो आवेश Q1 Q2 हो तथा तो इनके बीच की दूरी R हो तो इन दोनों आवेशों के मध्य लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल इन दोनों आवेशों के, इन दोनों आवेशों के गुणनफल, गुणनफल माने Q1 गुणे Q2, इन दोनों आवेशों के गुणनफल के क्या होता है, समानुपाती होता है। यही बताया गया, समझ में आ रहा है, ये समानुपाती का चिन्ह है। माने इन्होंने बताया कि दोनों आवेशों के मध्य जो लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल है उन दोनों आवेशों के गुणनफल के क्या होता है, समानुपाती होता है। ठीक है, तो ये उन्होंने सबसे पहला नियम बताया। तो देखिए एक बार और मैं बोल दे रहा हूँ, आप लिखना चाहें तो अगर कुलाम का नियम आ जाए, कुलाम का नियम को लिखिए तथा सूत्र की स्थापना कीजिए। तो आप लिखेंगे सबसे पहले कुलाम के नियम में कि कुलाम के नियमों के अनुसार, यदि कुलाम के नियमों के अनुसार दो आवेश Q1 Q2 के बीच की दूरी R हो तो इनके बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल उन दोनों आवेशों के गुणनफल के समानुपाती होता है। ठीक है, और उसके बाद लिखेंगे तथा, तथा याद रखेंगे, तथा उन दोनों आवेशों के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होती है। ठीक है, मतलब इन दोनों आवेशों के बीच की दूरी के वर्ग के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है बल। ठीक है, यही इन्होंने दो नियम बताया। समझ में आ रहा है क्या कहा जा रहा है? मैंने इन्होंने बताया कि दो आवेशों के मध्य लगने वाला बल दोनों आवेशों के गुणनफल के समानुपाती होता है तथा उनके दोनों आवेशों के मध्य बीच की दूरी के वर्ग के क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। ये इन्होंने दो बताया। ठीक है, और इसके बाद यदि इसको समीकरण फर्स्ट मान लेते हैं, समीकरण सेकेंड मान लेते हैं, तो समीकरण फर्स्ट तथा सेकेंड से यदि दोनों बल है, दो बल है, तो इसको हम एक कर दें तो क्या हो जाएगा, एफ इक्वल टू इन दोनों को हम गुणा कर लेते हैं तो क्यू वन, सॉरी ये समानुपाती का चिन्ह होगा ना, जब इक्वल है तो समानुपाती, क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर हो जाएगा ना, आर स्क्वायर हो जाएगा। तथा इसको हम आगे बढ़ाते हैं तो देखिए ये समानुपाती का चिन्ह जब हटता है तो एक नियतांक आता है जो क्या होता है, के आएगा और क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर हो जाएगा। अब सुनिए ये जो के है ये नियतांक है। अब याद रखेंगे यदि सी जी एस, ठीक है, सी जी एस पद्धति में, सी जी एस पद्धति में जो के होता है उसका मान एक होता है, इस पॉइंट को भी याद रखेंगे। तो यदि सी जी एस पद्धति में हम निकालें कि कुलाम का नियमों में जो बल लगता है वो क्या है, तो यदि इसका मान एक हो जाए तो क्या हो जाएगा, तब एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर. ठीक है, ये क्या हो गया, सी जी एस पद्धति में हमने निकाल दिया। परंतु यदि हम इसे एस आई पद्धति में निकालें, किसमें, एस आई मान यहाँ पे पुटअप कर दें इसमें, तो क्या हो जाएगा, यहाँ से हमके एफ का मान हमें निकल जाएगा क्या, एफ इक्वल टू के के जगह पर हम इतना रख दें तो one upon four pi epsilon naught और क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर. यही हम लोग का निकल गया एस आई पद्धति में कुलाम के नियम का, जो कुलाम के नियमों में जो बल लगता है वो हमने निकाल दिया। तो सिंपल से आपको कुलाम का नियम लिखना है, उसके बाद जैसे यहाँ से आपको ऊपर लिख देना है गणना, गणना लिख देना है और सिंपल से ऐसे करते हुए आपको आ जाना है। ठीक है, ये स्टेप वाइज स्टेप वाइज ऐसे करते हुए आपको आ जाना है। ठीक है, तो ये कुलाम का नियम हो गया। तो मैं एक बार और अंत में बोल दे रहा हूँ, यदि आपको समझ में आ गया है तो आप रिपीट करके आप देख सकते हैं कि हाँ क्या मतलब यही तो है। ठीक है, तो कुलाम के नियम अगर आ जाए तो क्या लिखेंगे कि कुलाम के नियमों के अनुसार दो आवेशों, दो आवेश क्यू वन क्यू टू हो तथा उनके बीच की दूरी आर है, तो उनके बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल उन दोनों आवेशों के गुणनफल के समानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तब हमने दोनों बलों को एक कर दिया तो ये Q1 Q2 ये दोनों गुणा हो गया तो ये हो गया। उसके बाद हमने सिंपल से ये गणना किया है, आप जानते होंगे गणना अच्छे से आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो ये आपका हो गया कुलाम का नियम। तो दोस्तों कुलाम का नियम आपको कैसा समझ में आया कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा, और हो सके तो वीडियो को अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, और समझ में आया है तब भी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और सब जब सब्सक्राइब कर लीजिएगा या कर रहे होंगे या कर, करने का सोच रहे होंगे तो देखिए दोस्तों अगर सब्सक्राइब कर रहे हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको समझ में आया है कि नहीं, ठीक है। तो ऐसे हमें ये भी पता चलेगा कि आपने सब्सक्राइब किया है तो कमेंट्स जो करेंगे मुझे ऐसा अनुभव होगा, मैं, मुझे लगेगा कि हाँ कमेंट्स किए हैं तो इन्होंने सब्सक्राइब किया होगा, ठीक है। तो ये मेरा एक तरह से मैं कहूँ तो एक रिक्वेस्ट है, ठीक है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, यदि आपको physics में कोई भी टॉपिक आपको समझ में नहीं आता है, कोई भी टॉपिक, तो उसका नाम लिखिए यूट्यूब पे। जैसे आपको मान लीजिए कुलाम का नियम ही समझ में नहीं आ रहा है तो आप लिखिए कुलाम का नियम और अंत में हमारे चैनल का नाम लिख दीजिए, आपको वीडियो मिल जाएगा, वहाँ से जाकर अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।